स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है फिर एक नई वीडियो में। अभी हम इस वीडियो में क्या करने जा रहे हैं, इससे प्रीवियस वाली जो वीडियो थी उसमें हमने क्या कर लिए थे, आपके वन टू फाइव तक के जो क्वेश्चन थे वो हम कर चुके थे, ठीक है। तो अब इस वीडियो में हम क्या करेंगे, जो बाकी क्वेश्चन हैं आपके, जो नीचे वाले क्वेश्चन हैं हम इनको करेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद फिर ऐसे करके हम इस पूरे चैप्टर को जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। चलिए ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए हम देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है। Estimate the value of nominal GDP for a hyper hypothetical economy. The value of real GDP and the price index are given 500 and 125। देखिए इसके लिए हम एक फ्रेश पेज ले लेते हैं, हमको 500 और 125, ठीक है। तो हम इसका फ्रेश पेज ले लेते हैं, इसमें ऐड कर लेते हैं। देखिए बात करते हैं, जब हम जीडीपी की बात करते हैं सर, जीडीपी को जब हम कैलकुलेट करते हैं ना, तो जीडीपी को आप um, दो तरीके से कैलकुलेट करते हैं। एक होती है जीडीपी जिसको हम कहते हैं नॉमिनल जीडीपी, और एक जीडीपी होती है जिसको कहते हैं हम रियल जीडीपी। ओके, तो जब जीडीपी हम करंट प्राइस पे निकालते हैं, करंट प्राइस पे, ओके, जब आप जीडीपी करंट प्राइस पे मेजर करते हैं तो वो क्या कहलाता है आपका नॉमिनल जीडीपी। एंड जब आप जीडीपी बेस ईयर प्राइस के ऊपर में काउंट करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम, uh, उसको हम बोलते हैं रियल जीडीपी, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, इस क्वेश्चन में आपको फाइंड क्या करना है, इस क्वेश्चन में आपको नॉमिनल जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी आपको फाइंड करना है। और आपको गिवन क्या है सर, हमको गिवन है रियल जीडीपी, रियल जीडीपी जो है हमको दी हुई है कितना, 500 दिया हुआ है। एंड उसके अलावा हमको प्राइस इंडेक्स जो है, प्राइस इंडेक्स गिवन है कितना सर, फाइव, ये दिया हुआ था हमको 125। चलिए ठीक है, अभी हम क्या करते हैं, हमको एक फॉर्मूला यूज करते हैं। इस फॉर्मूला के लिए हम क्या होता है, देखो प्राइस इंडेक्स का एक फॉर्मूला होता है, price index equals to nominal GDP, nominal GDP upon में रियल जीडीपी इंटू हंड्रेड। ओके, तो अब इन वैल्यू को हम पुट कर देते हैं। देखिए सर वैल्यू क्या क्या गिवन है, सर हमको प्राइस इंडेक्स गिवन है तो 125 हमने प्राइस इंडेक्स लिख दिया, ठीक है। हमको नॉमिनल जीडीपी तो फाइंड करना है, लेट इसको एक्स मान लेते हैं हम। उसके बाद फिर इसके बाद हमको रियल जीडीपी दे रखा है, तो रियल जीडीपी कितना है सर, रियल जीडीपी आपका 500, ओके, इंटू में 100। तो अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा हम प्रॉपर अरेंज करते हैं, तो ये हो जाएगा, देखो ये हमने काट दिया तो ये जीरो से जीरो कट गया, एंड एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी वन ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव, तो ये कितना हो जाएगा आपका सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया, आ, ये हमारा आंसर हो गया, आ, कितना हो गया आपका 625 हमारा आंसर आ चुका है इस क्वेश्चन का। एक बार देख लेते हैं क्वेश्चन को दोबारा से।
हाँ ओके, सिक्स का हमारा आंसर कितना हो गया, ये हो गया हमारा 625 आंसर। चलिए अभी आते हैं हम क्वेश्चन नंबर इसके सिक्स के बी पार्ट पे चलते हैं। क्या कहता है आपका कि ये बताता है कि इसमें से कौन सा आपका इंक्लूड होगा और कौन सा आपका इंक्लूड नहीं होगा। यही क्वेश्चन बोलता है giving the valid reason explain which of the following will not be include in the estimation of national income of India. देखिए एक बार ना मैं आपको थोड़ा सा इसको बैकग्राउंड बता देता हूँ कि सर दो तरह की चीज़ें होती हैं, एक होता है आपका नेशनल इनकम और दूसरा नेशनल कंसेप्ट होता है, एक होता है आपका डोमेस्टिक का कंसेप्ट होता है। ठीक है, देखिए तो जब हम डोमेस्टिक की बात करते हैं ना तो हमारी जियोग्राफिकल बाउंड्री के अंदर में, जियोग्राफिकल बाउंड्री में जो भी चीज़ें प्रोड्यूस होती है, चाहे वो इंडियन फर्म हो, लेट सपोज हम यहाँ पर ले लेते हैं कि गूगल का एग्जांपल ले लेते हैं, ये आपका अमेरिकन कंपनी हो गई, उसके अलावा हम टाटा की बात करें, विप्रो की बात करें, उसके अलावा एक अमेजॉन हो गया। ये चार कंपनियाँ काम कर रही हैं यहाँ पर और चार कंपनियों ने मिलकर जितने का काम किया है, लेट सपोज करो गूगल ने जो है, गूगल ने काम किया है वन थाउजेंड का, ओके, टाटा ने काम किया है आपका फाइव फिफ्टीन हंड्रेड का, एंड विप्रो ने काम किया है आपका फाइव हंड्रेड का, एंड अमेजॉन ने काम किया है कितने का, अमेजॉन ने जो काम किया है वो किया है आपका सेवन हंड्रेड का। तो अब ये कितना हो जाएगा आपका टोटल दो हज़ार, तीन हज़ार और थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड। Okay, तो ये हमारा किस पे कंसिडर होगा, ये हमारा डोमेस्टिक होता है। बट जब हम नेशनल की बात करते हैं, जब हम नेशनल के कंसेप्ट को फाइंड करते हैं तो उसमें होता क्या है कि सर इसमें हम केवल उन्हीं चीज़ों को इंक्लूड करते हैं जो क्या होता है आपका ओन, जो हमारे खुद का होता है, जो कंट्री के खुद के इनकम हो गया ना, खुद के पास जो पैसा आएगा, हम केवल उसी को इंक्लूड करेंगे। तो हम क्या करेंगे सर, इसमें वो सारी चीज़ें जो हमारे बाहर की है उसको हम क्या कर लेंगे, एक्सक्लूड कर देंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल गूगल, इसको मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। सर गूगल आपका ये पैसा कहाँ हो जाएगा, ये इसका आउटफ्लो हो जाएगा क्योंकि अमेरिका चला जाएगा पैसा ये, उसके साथ साथ अमेजॉन का भी पैसे का आउटफ्लो हो जाएगा। तो बचा क्या सर, दो चीज़ें, टाटा एंड विप्रो। कितना हो गया, टाटा का कितना था पंद्रह सौ और ये पाँच सौ, तो ये कितना हो जाएगा दो हज़ार। तो सर जब हम नेशनल की बात करेंगे तो ये दो हज़ार आपका हो जाएगा। उसके अलावा सर ये तो है ही, उसके अलावा और क्या होगा सर, ये कंपनी अमेरिका में तो काम कर रही होंगी, लेट सपोज को यहाँ हमने अमेरिका लिख लिया, यहाँ पर जो है ना विप्रो काम कर रही थी फाइव हंड्रेड का काम वहाँ पर भी कर रही थी, तो ये पैसा आके हमारे इसमें ऐड हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा टोटल फाइव हंड्रेड इसमें ऐड कर देंगे, तो टोटल नेशनल कितना हो जाएगा आपका पच्चीस सौ हो जाएगा। तो ये बेसिकली कंसेप्ट होता है आपका कि डोमेस्टिक में हमारा जो इनफ्लो होता है उसको ऐड करते हैं, जब आउटफ्लो जो होता है उसको लेस करते हैं, तो इससे हमारा क्या बन जाता है आपका नेशनल इनकम बन जाता है। जैसे मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पर, national equals to domestic plus inflow minus outflow. तो ये हमारा फॉर्मूला बन चुका है, ठीक है। ये हमारा कंसेप्ट है जो मैं आपको समझा चुका हूँ। अभी हम बात करते हैं सर, आ, कुछ ऑप्शन देखें इसमें, हमको ये देखना है कि कौन सा इंक्लूड होगा और कौन सा इंक्लूड इसमें नहीं होगा। देखिए क्या कहता है आपका, ये कहता है purchase of shares of Sethi limited by investors in the Bombay stock exchange. देखिए कभी भी जब हम प्रिकॉशंस की हम बात करते हैं ना नेशनल इनकम की या फिर इनकम मेथड की, तो उसमें हम ये चीज़ को कंसिडर करते हैं कि जब कभी भी sale and purchase of shares किए जाते हैं तो इसको आप इंक्लूड नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि ये mere only Transfer of ownership, transfer of ownership of shares, of shares. इसमें क्या होता है ना, केवल ऑनरशिप ट्रांसफर हो रही है, इसमें किसी भी तरह का प्रोडक्शन एक्टिविटी में ये अपना पार्टिसिपेशन <coughs> नहीं देता, इससे किसी चीज़ का प्रोडक्शन नहीं होता है। हम कह सकते हैं ये केवल आपका ट्रांजेक्शन को, मॉनेटरी ट्रांजेक्शन को दिखाता है, किसी प्रकार का वैल्यू एडिशन इसमें जो है वो नहीं होता है, वैल्यू एडिशन नहीं होता है, ठीक है। तो इसकी वजह से हम वैल्यू एडिशन ना होने की वजह से इसको हम इंक्लूड नहीं करते हैं। तो ये हो गया आपका first. Salaries paid by Indian embassy situated at Japan to the local workers. देखिए इसको भी हम क्या करेंगे आपका सर नेशनल को इंक्लूड करेंगे क्या? देखिए समझते हैं इसको। सर बात तो कर रहा है इंडियन एम्बेसी की, बिल्कुल सही है सर, इंडियन एम्बेसी की बात करता है। तो इंडियन एम्बेसी में क्या कर रहे हैं सर, इंडियन एम्बेसी कहाँ पर है? जापान में है, कोई दिक्कत नहीं, ये हमारी ज्योग्राफिकल बाउंड्री है, बट ये वहाँ के लोकल वर्कर्स को सैलरी दे रही है। सर लोकल वर्कर्स को सैलरी दे रही है ना आपका, तो हम क्या कर सकते हैं आपके, तो ये आपका इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि ये वहाँ के लोकल वर्कर्स को सैलरी जा रही है, ठीक है। तो ये वहाँ के लोगों को जा रही है सैलरी, ये तो हमारे पास आएगी नहीं, इसका तो इनफ्लो होगा नहीं किसी भी हालत में। इनफ्लो होगा क्या? इनफ्लो इसका नहीं होगा, तो हम कह सकते हैं ये भी हमारा इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि उन लोगों को दी जा रही है। ओके, तो क्या करते हैं आपका sir, depreciation on capital assets charge by the firm. बिल्कुल सर, ये हमारा डेप्रिसिएशन जो होता है वो चार्ज होता है क्योंकि हमारे देश में, और ये, ये करेक्ट है आपका, ये आपका होगा, क्या कहता है आपका, अम, <clears throat> इसको हम कह सकते हैं कि ये होगा depreciation on capital assets charge by the firm. Okay, depreciation होता है आपका, तो हम कह सकते हैं अच्छा सर ये भी आपका इंक्लूड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा सर? ये डेप्रिसिएशन जो होता है ना, इसको हम अकाउंटिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये केवल अकाउंटिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है, अकाउंटिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है, क्योंकि जब मशीन पुरानी हो जाती है तो उसको हम यूज़ कर, उसको हम आ, क्या बोलते हैं, वैल्यू को डिक्रीज करने के लिए डेप्रिसिएशन का इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी क्या होता है, केवल अकाउंटिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इसको नेशनल इनकम में कंसिडर नहीं करेंगे। तो ये तीनों ही पॉइंट है जिनको हम नेशनल इनकम में कंसिडर नहीं करते हैं। ओके, चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा, ओके ये रहा सर, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपका। ओके, कंपेयर करना है सर, ये वाले क्वेश्चंस ना आते हैं एग्जाम में आपके कि आपको टेबल दे देगा और आपको कंपेयर करने के लिए बोलेगा, और ये बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। देखो अब बस इस टेबल को देख के आपको बताना है कि सर क्या क्या हो रहा है। Okay, compare analyse the health status of India and Sri Lanka on the basis of the any two indicators. कोई भी दो चूज कर लेते हैं इसमें से। ओके, let's suppose करो हम uh, इसको देख लेते हैं, इन्फेंट मोर्टालिटी रेट। सर ये एक साल से जो कम के बच्चे होते हैं जिनकी डेथ हो जाती है आपकी पैदा होते समय, उसी को बोलते हैं इन्फेंट मोर्टालिटी रेट। देखिए कितना है सर, इंडिया और श्रीलंका के कंपेयर करना है ना, हम इसको मार्क कर लेते हैं इंडिया और श्रीलंका को, ठीक है सर। 34, इसका मतलब क्या है, 1000 बच्चों में से 34 बच्चे क्या हो जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है पैदा होते समय। श्रीलंका में मात्र 7.5 है। ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है कि श्रीलंका में हेल्थ फैसिलिटी क्या है आपका, हेल्थ फैसिलिटी क्या है श्रीलंका में ज़्यादा अच्छी है, हेल्थ फैसिलिटी वो वहाँ पर जो है वो ज़्यादा बेटर है। पहला पॉइंट तो हम ये कंसिडर कर सकते हैं।
उसके बाद फिर <clears throat> उसके बाद फिर ओके सर ये हो गया इन्फेंट, इसको भी ले लेते हैं, इन्फेंट इम्यूनाइजेशन या डीटीपी कहते हैं इसको, परसेंटेज का मतलब क्या होता है, कितने बच्चों को जो, जो नेसेसरी टीके होते हैं, अभी हम इंजेक्शन कह सकते हैं आपके जो नेसेसरी होते हैं वो कितने लग जाते हैं। तो उसमें देखिए हम बात करें अगर तो 100 में से 88 बच्चों को ही केवल हमारे यहाँ पर टीके लग पाते हैं, जो भी इंजेक्शन होते हैं आपके। लेकिन श्रीलंका में कितना 99 बच्चों को जो है लग जाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं वहाँ पर जो प्रोग्राम चलाया जाता है आपका हेल्थ, <clears throat> हम कह सकते हैं आपके कि जो हेल्थ सर्विसेज होती है, जो वहाँ पर जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चलाए जाते हैं वो हमारे यहाँ से बेटर है। इंडिया में जो है वो स्थिति अच्छी नहीं है, यहाँ पर स्थिति जो है वो ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए दो चीज़ें हो गई है, बाकी आप इसको और भी कंपेयर कर सकते हैं। तो इसके बेसिस पर हम क्या बोलते हैं, तो इन, जो श्रीलंका का जो एचडीआई है, एचडीआई की जब हम बात करें तो वो इंडिया का बेट, इंडिया से बेटर है श्रीलंका का। एचडीआई क्या होता है सर, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। और ये कौन निकालता है सर, ये निकालता है, कौन निकालता है, ये जो रिपोर्ट है आपकी एचडीआई की रिपोर्ट, आ, ये निकालते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। इसको कौन निकालता है, वर्ल्ड बैंक की तो वो होती है, अच्छा वर्ल्ड बैंक की तो नहीं होती है, UNDP, okay UNDP, United Nation Development Programme, ये एक संस्था है यूनाइटेड नेशन की, वो संस्था जो है ना एक रिपोर्ट निकालती है, उस रिपोर्ट का नाम होता है एचडीआर, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। उस एचडीआर में एक इंडेक्स होता है जिसको हम कहते हैं एचडीआई। एचडीआई क्या करता है आपका, तीन चीजें होती है इसके अंदर में sir, per capita income, education, education and then third number पे होता है आपका हेल्थ। इन तीन चीज़ों को कंसिडर करता है डेवलपमेंट को मेजर करने के लिए। ओके, तो ये जीरो से लेकर एक तक का स्केल देता है। जो देश जीरो के जितना पास होगा वो कम डेवलप हो जाएगा एचडीआई के अंदर में, और जो देश एक के जितना करीब होगा वो क्या हो जाएगा आपका, उतना ही अच्छा होता है एचडीआई के अंदर में। तो ये भी हमारा क्वेश्चन हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। क्या बोलता है सर ये क्वेश्चन, ये बोलता है आपका इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर। चलिए इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, एक फ्रेश पेज लेते हैं, आपको इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर बताना है। देखिए investment multiplier, basically investment multiplier आपको बताता है कि आपकी पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट से, पर्टिकुलर लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट से आप कितनी जो है वो इनकम जो है वो जनरेट कर लेंगे, उसी को बताया जाता है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर से। ओके, तो हाइपोथेटिकल सिचुएशन लेते हैं। तो लेट सपोज करो हम ये बात बोलते हैं, हमारी जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, लेट सपोज करो इनिशियल इन्वेस्टमेंट, इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो है हमारी वो है हमारी, लेट सपोज करो इसको ले लेते हैं हम फोर थाउजेंड, ओके एंड then उसके बाद हम ले लेते हैं लेट सपोज़ करो कि जो एमपीसी है एमपीसी हमारी कितनी हो गई? सर एमपीसी हो गई ज़ीरो पॉइंट फाइव ठीक है, पहले हम एमपीसी के थ्रू के निकाल लेते हैं फॉर्मूला के थ्रू उसके बाद पहले हम इसको फॉर्मूला के थ्रू करते हैं, उसके बाद इसको हम क्या करेंगे टेबल जो है वो बना के आपको दिखाता हूँ मैं आपको। सर के निकालने के लिए, पहले के निकालने का एक फॉर्मूला और होता है। सर के का फॉर्मूला होता है के इक्वल्स टू वन अपॉन में one minus M P C तो हो जाएगा वन अपॉन में one minus zero point five तो ये हो जाएगा आपका वन अपॉन में ज़ीरो पॉइंट फाइव तो ये हो जाएगा आपको बेसिकली टू तो एम के कितना हो गया आपका? टू हो गया। तो के हो गया टू तो दो हो गया, ओके। वाई निकालना ही था हमको, डेल्टा वाई हमको निकालना था तो हमने इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितने की थी? फोर थाउज़ेंड की थी। तो ये हो जाएगा आपका delta Y equals to eight thousand. तो ये क्या हो गया? ये बताता है कि अगर इन्वेस्टमेंट, अगर एमपीसी 0.5 है और तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट होगी ना, उससे हम डबल जो है वो क्या कर सकते हैं, अपनी जो है इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो इसको चलो टेबल के थ्रू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं, राउंड वन लेते हैं यहाँ पर, राउंड राउंड, उसके बाद फिर इनिशियल इन्वेस्टमेंट हो जाएगी आपकी, ओके, then उसके बाद फिर डेल्टा वाई हो जाएगा आपका, एंड then delta C हो जाएगा कंजम्पशन, ठीक है, ओके। <clears throat> तो ये एम पी सी तो हमें आपको पता ही है क्या होती है सर, इसका तो कोई दिक्कत नहीं है, ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब हमने फिर भी लिख दिया है। तो round one sir initial investment कितनी है? इनिशियल इन्वेस्टमेंट थी फोर थाउजेंड, ओके, तो वही हमारी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, तो हमारी इनकम इतनी जनरेट हो गई फर्स्ट राउंड में। अब इस इनकम का कितना पोर्शन हमने स्पेंड कर दिया सर? फिफ्टी परसेंट, यानी कि आपका टू थाउजेंड हमने स्पेंड कर दिया, ओके। तो सर जब आपने इतना पैसा स्पेंड किया, अब सोचो ना कि अगर मैं इसका एग्जांपल ले लेता हूँ कि सरकार ने एक ठेका दिया, क्या एक ठेका दिया रोड कंस्ट्रक्शन के लिए, ठीक है, रोड कंस्ट्रक्शन, रोड बनाने के लिए सरकार ने क्या किया, टेंडर पास किया। अब ये रोड बनाने के लिए सपोज करो किसी जो है ना, किसी एक व्यक्ति मिस्टर मिस्टर रोहन लाल था, रोहन लाल, रोहन लाल को क्या कर दिया, ये ऑर्डर दे दिया गया, ठीक है। तो रोहन लाल ने क्या किया, अब रोड बनानी है उसको, तो पहले राउंड में उसका पैसा आ गया। अब लेट सपोज करो उसके पास चार हज़ार रुपये है, ओके। अब इसमें से उसने क्या कर दिया, दो हज़ार रुपये का जो है वो कंजम्पशन कर दिया। कहाँ कर दिया सर, इसने किया होगा किसके ऊपर सर, इसने जो है वो लेट सपोज करो कि कुछ सीमेंट वाले को दे दिया, हज़ार करोड़ सीमेंट वाले को दे दिया। उसके अलावा कुछ पैसा जो है जिनकी लैंड रही होगी लेट सपोज उनको पैसा दे दिया, है ना। तो इस तरह से करते करते कुछ पैसा जो है स्पेंड कर दिया। इसका मतलब उसमें चार हज़ार में से दो हज़ार पैसा खर्च कर दिया। अब सर ये जो पैसा जिनको खर्च किया गया है ये तो उनकी इनकम हो जाएगी ना, क्योंकि एक बंदे की जो एक्सपेंस होता है वो दूसरे बंदे की इनकम होती है। भाई इसका एक्सपेंस, रोहन लाल का एक्सपेंस जो यहाँ पर ज़मीन वाले थे उनकी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। तो उसी तरीके से दो हज़ार की जब उसने एक्सपेंस किया तो वो नेक्स्ट राउंड में क्या हो जाएगा, किसी दूसरे व्यक्ति की इनकम बन जाएगी।
है ना। तो जब जिसकी अब, अब हमारी अर्थव्यवस्था में हम 50% पैसा खर्च कर देते हैं, तो जब 2000 की इनकम जनरेट हुई तो वो भी क्या करेंगे नेक्स्ट वाले सर, वो भी इसका कुछ पैसा सेव कर लेंगे, 50% सेव कर लेंगे और 1000 रुपये खर्च कर देंगे। सर थर्ड राउंड में क्या होगा, थर्ड राउंड में 1000 का इनकम जनरेट हो गई तो ये भी क्या करेंगे 500 कंजप्शन कर देंगे। फोर्थ राउंड में फिर क्या हो जाएगा सर, 500 यहाँ हो जाएगा और फिर 250 हो जाएगा। इसी तरीके से ये क्या होता है राउंड आपके चलते जाते हैं, आपको सारे निकालने की जरूरत नहीं होती है, बस आप तीन चार निकाल दो और फिर इसको क्या कर दो लास्ट में आप ऐड कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल कर देंगे हम, टोटल कितने भी राउंड होंगे सर, ये कितना, इसका हम निकाल चुके हैं ये एट थाउजेंड, यानी कि टोटल इनकम जो हमारी जनरेट हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी एट थाउजेंड। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एट थाउजेंड, ओके। और टोटल कंजम्पशन कितना हो जाएगा हमारा फोर थाउजेंड, ओके। और <clears throat> ये हो जाएगा। और एमपीसी की बात पे अगर मैं इसको सेविंग कह दूँ तो हमारी टोटल सेविंग्स भी कितनी हो जाएगी फोर थाउजेंड। बस यही हाइपोथेटिकल सिचुएशन है जो ये बताती है कि फलाना पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट से हम कितनी इनकम जो है वो जनरेट कर देंगे, ओके। तो ये सारा क्वेश्चन था आपका और ये हमने कर लिया क्वेश्चन। कितने मार्क्स का क्वेश्चन था? आ, ये क्वेश्चन था आपका थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आपका आया हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, GNP at factor cost. Okay, यही क्वेश्चन था हमारा, इससे पहले भी कोई क्वेश्चन था। अगर सेवन्थ हो गया है, सिक्स्थ में हमने कर लिया था, सेवन्थ हो गया हमारा, नाइन्थ पे अब, ओके ठीक है। सर हम क्या करते हैं आपका, चलिए ठीक है सर कैसे करेंगे, जीएनपी निकालना है ना। देखिए मैं आपको एक तरीका बताता हूँ इसको करने का हम कैसे कर सकते हैं। सर हमको क्या निकालना है, जीएनपी निकालना है ना, हमको जीएनपी निकालना है। तो सर जीएनपी निकालना है, ओके जीएनपी एट एफसी निकालना है ना, ओके। तो आप देखिए सर ये आपके पास जो ये चीज़ें दे रखी होती है ना, ये किस मेथड की दे रखी है सर? सीओई दे रखा है, सीओई दिखते के साथ ही, सीओई दिखते के साथ ही हमको ये दिख गया कि सर ये कौन सा मेथड होगा। सर ये इनकम मेथड का क्वेश्चन है, इनकम मेथड, कुछ सोचना ही नहीं है, इनकम मेथड का है। और हमको ये पता है कि सर इनकम मेथड से क्या निकलता है, सर इनकम मेथड से निकलता है N N P at F C. Okay, formula क्या होता है इसका सर? इसका होता है mixed income plus N F I A plus C O E plus O S, operating surplus. Okay, देखते हैं हमको क्या क्या दे रखा है। पहले हम N N P F C निकाल लेते हैं, उसको भी कन्वर्ट कर देंगे G N P F C में, हमारे लिए बहुत ईजी पड़ेगा। तो मिक्स्ड इनकम डायरेक्टली क्वेश्चन में दे रखी है कितना सर, तेरह सौ। ओके let's तेरह सौ ऐड कर देते हैं हम। Plus sir N F I A net factor income from abroad कितना दे रखा है आपका एक सौ बीस, तो इसलिए देते हैं माइनस, ये माइनस में वैल्यू है तो हमने इसको माइनस में लिख दिया। प्लस सी ओ ई दे रखा है सर क्वेश्चन में, बिल्कुल दे रखा है सर, कितना ये दे रखा है आपको twelve thousand. Sir operating surplus कितना दे रखा है क्वेश्चन में, रेंट एंड इंटरेस्ट दे रखा है आपको अट्ठारह सौ, प्लस और क्या दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है आपको कितना, पंद्रह सौ। <clears throat> ठीक है, तो अब इसको सॉल्व करते हैं जरा, और कुछ सब्सिडीज वगैरह तो इस्तेमाल कर लेंगे। प्रॉफिट हो गया, हो गया मार्केट प्राइस, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा तेरह सौ, ये हो जाएगा आपका अठारह, तो ये कितना हो जाएगा आपका तेरह तेईस तीन तैंतीस सौ, तो ये हो गया, ओके। और तेरह सौ ये, तेरह सौ और ये बारह हज़ार इसमें ऐड कर देंगे, तो इसको हम थोड़ा यहाँ मैं लिख लेता हूँ करने के लिए, तेरह सौ ट्वेल्व थाउजेंड बारह हज़ार ये हो जाएगा आपका, और ये हो जाएगा आपका कितना तैंतीस सौ, दो हज़ार और तेरह सौ, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका zero zero double zero six five six one, तेरह हज़ार इतना अब इसमें से माइनस कर देंगे हम वन ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा कितना ज़ीरो एट, फाइव में से वन गया तो ये हो जाएगा आपका फाइव में से वन गया तो फोर सिक्स वन, ओके। तो ये कितना हो गया हमारा, तो ये हो गया आपका, ये हो जाएगा आपका सोलह चार सौ अस्सी, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब ये हमको मिल गया ना, अब हमको जीएनपी निकालना है। सर जीएनपी कैसे निकाल सकते हैं? सर जीएनपी निकालने के लिए ना देखिए आपको गिवन क्या है सर, हमको गिवन एनएनपी एफ सी, क्योंकि हम ये ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। तो आप ये सोचिए सर एन एन सेम है, फैक्टर कॉस्ट भी सेम है, सर डिफरेंस किस चीज़ का है, ग्रॉस एंड नेट। तो अगर आपको नेट से उस पर जा रहा है ग्रॉस पे, तो आप डेप्रिसिएशन ऐड कर दीजिए। तो सर ये कितना है सोलह सौ, सोलह हज़ार चार सौ अस्सी है ना, इसमें आप डेप्रिसिएशन ऐड कर दो, आ, ये हो जाएगा आपका ग्यारह सौ आपका है, तो प्लस कर देते हैं इसको, तो ये हो जाएगा एट्टी लास्ट में फाइव सेवन वन, तो ये हो गया आपका सत्रह पाँच सौ अस्सी। ओके, तो ये हमारा आंसर हो गया, यही हमारा करेक्ट आंसर था, तो हमने ये भी क्वेश्चन कर लिया। चलिए नेक्स्ट इसके ऊपर रेंट एंड रॉयल्टी, इसको देखते हैं। रेंट एंड रॉयल्टी, देखिए रेंट एंड रॉयल्टी, देखिए सर जब कभी भी हम फिक्स्ड एसेट को हायर करते हैं, फिक्स्ड एसेट, फिक्स्ड एसेट में आपका कुछ भी हो सकता है सर। फिक्स्ड एसेट में जैसे आपने लेट सपोज करो किसी की जमीन हायर करी, लैंड हो गया आपका, है ना, लैंड हो गया या बिल्डिंग हो गई या ऐसी कोई भी चीज़ जो फिक्स्ड एसेट होती है, है ना, जब आप उसको हायर करते हैं तो उसके एक्सचेंज में हम क्या पे करते हैं सर, उसके एक्सचेंज में हम रेंट पे करते हैं। लेकिन जब आप रॉयल्टी की बात करते हैं ना, ओके, जब हम रॉयल्टी की बात करते हैं तो जब कभी भी आप आईपीआर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज, let's say आपका बुक हो गया, आपने किसी की हायर कर ली, है ना, बुक हो गया आपका, ये उसका नाम आपने ले लिया, या किसी की नेम हो गया, इंस्टीट्यूट नेम हो गया, या कोई और चीज़ जब आप किसी का हायर करते हो तो उसके बदले में हमको क्या करना पड़ता है, रॉयल्टी पे करनी पड़ती है। तो यानी हम कह सकते हैं कि ये आपका टेंजिबल एसेट के ऊपर होता है, और जो इनटेंजिबल एसेट होते हैं ना, इनटेंजिबल एसेट, उसके ऊपर जब आप फी पे करते हो तो वो क्या कहलाती है आपकी रॉयल्टी बन जाती है। तो रेंट आपका फिक्स एसेट पे होता है और रॉयल्टी जो होती है ना, वो इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी होती है उसके ऊपर जो है आपका वो दिया जाता है।
ठीक है, तो ये भी हमारा क्वेश्चन हो गया है। अभी हम चलते हैं किसके ऊपर, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। तो ये हो गया हमारा, ओके क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है। क्वेश्चन पे आते हैं हम। <clears throat> Sir calculate N V A at factor cost using given data. Okay चलो इसको क्वेश्चन को अपने आप ट्राई कर लेना, बहुत ईजी क्वेश्चन है आपका, ठीक है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, कर लेना इसको, ट्राई कर लेना आप, ठीक है। तो हम इस पर नहीं जाते हैं क्योंकि ये बहुत आसान है। ओके, तो ये आपके लिए होमवर्क है, इसको आप ट्राई कर लेना, ठीक है। अगर आपको ये सॉल्यूशन हो जाता तो अच्छी बात है, नहीं होता तो आप मुझे कमेंट में बता देना, तो मैं इसका सॉल्यूशन जो है वो करवा दूंगा। आते हैं question value of output and value addition. देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, I think मुझे ऐसा लगता है कि ये मैंने क्वेश्चन 2023 में, 2023 में जो I think जून का जो पेपर था या फिर कंपार्टमेंट वाला जो पेपर था, उसमें ये पेपर का क्वेश्चन जो है मैंने आपको आ, दिया था। तो वहाँ मैंने ये क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप प्लीज़ जाके उस वीडियो को जो है वो देख सकते हैं। बाकी आ, उस वीडियो का लिंक जो है वो मैं इस वीडियो में आ, नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। अभी हम आते हैं किसके ऊपर, क्वेश्चन नंबर 10 के ऊपर में। Okay, India has been dealing with the problem of deficit demand, ठीक है, डेफिसिट डिमांड की समस्या है since the imposition of Covid lockdown in March 2020। देखो क्या किया, 2020 मार्च में लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन की वजह से सब लोग घर में थे, और जब घर में थे तो डिमांड क्या हो गई थी, बहुत ही ज़्यादा कम हो गई थी। State and discuss any two monetary policy measures to combat the situation of deficit demand. देखिए इसके लिए मैं पेज ऐड करता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और इसको कंसेप्ट क्लियरिटी बहुत जरूरी है। देखिए आ, क्या था, एक बार देख लेना है, ये था आपका डेफिसिट डिमांड, ठीक है, डेफिशिएंट डिमांड। देखिए सर ये होता क्या है, देखिए ये हो गया आपका वाई, ओके, ये हो गया आपका एडी, लेट्स, ये जो पॉइंट है आपका, इसको मैं थोड़ा सा ग्रीन से मार्क कर देता हूँ, इस पॉइंट को हम कहेंगे इक्विलिब्रियम। ओके, तो हम कह सकते हैं सर ये इक्विलिब्रियम का पॉइंट है हमारा, बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन जब हुआ क्या, जब आपके इक्विलिब्रियम लेवल से कम डिमांड हो जाते हैं, लेट्स हमारी डिमांड क्या हो गई थी कोविड नाइन्टीन में कम हो गई थी, तो जब डिमांड कम हो गई तो एडी कर्व शिफ्ट होके क्या हो गया, नीचे चला गया, ठीक है, ये आपका कर्व नीचे चला गया। तो जब ये कर्व नीचे चला गया तो इसकी वजह से जो प्रॉब्लम, देखो डिमांड होनी कितनी चाहिए थी सर, ये इतनी होनी चाहिए, बट अभी डिमांड कितनी है सर, इतनी डिमांड है, है ना, इसको मैं मार्क कर देता हूँ अलग पेन से। तो ये जो सिचुएशन है इसको कहते हैं हम डेफिसिट डिमांड की सिचुएशन कहते हैं। जब इक्विलिब्रियम लेवल पे जितनी डिमांड होनी चाहिए थी उससे कम डिमांड होती है, उसको हम डेफिसिट डिमांड कहते हैं। ओके, तो अब इसका होगा क्या, अब इसका सॉल्यूशन आपको बताना है सर, ये इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्यूशन, क्वेश्चन में सॉल्यूशन पूछा हुआ है तो इसका सॉल्यूशन हम कैसे दे सकते हैं। देखिए इसके सॉल्यूशन दो तरह के होते हैं, बुक में आपके मॉनेटरी सॉल्यूशन बोले हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मॉनेटरी सॉल्यूशन बेसिकली होते क्या हैं। सॉल्यूशन दो तरह के होते हैं, एक होते हैं आपके फिस्कल सॉल्यूशन, फिस्कल, एंड दूसरे होते हैं आपके मॉनेटरी। ओके, देखिए जब डेफिसिट डिमांड की समस्या को फिस्कल मेजर्स की बात करेंगे तो जो गवर्नमेंट जो भी कदम उठाती है, गवर्नमेंट के द्वारा गवर्नमेंट की पॉलिसीज के थ्रू कोई भी कदम उठाया जाता है, जैसे टैक्सेस हो गए, फॉर एग्जांपल टैक्सेस हो गए आपके, या सब्सिडीज हो गई, या direct expenditure by the government हो गया, डायरेक्ट एक्सपेंडिचर हो गया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम फिस्कल मेजर्स में काउंट करते हैं। लेकिन जब RBI, reserve bank of India, RBI कोई मेजर्स उठाती है तो उसको हम किस में कंसिडर करते हैं सर, वो होता है, वो होता है हमारा मॉनेटरी सॉल्यूशन होता है। अब आरबीआई के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब इसमें भी ओके बहुत सारी चीज़ें होती है, उससे पहले एक और क्लासिफिकेशन मैंने वो भी बता देता हूँ तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सर इसमें भी दो मेजर्स होते हैं आपके, दो तरीके होते हैं, एक होता है क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव और एक होता है आपका qualitative. Okay sir, quantitative and qualitative, देखिए <clears throat> तो इसमें क्या हो जाएगा सर, हमारे जो बैंक रेट हो गया, बैंक रेट हो गया तो वो इसमें आएगा सर, रेपो रेट हो गया R R, reverse repo rate हो गया, ट्रिपल आर हो गया आपका, then C R R हो गया, कैश रिजर्व रेशियो हो गया, एस एल आर हो गया, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो हो गया, एंड ओपन मार्केट ऑपरेशंस। ये सारे कौन से मेजर्स होते हैं सर, ये क्वांटिटेटिव मेजर्स होते हैं। उसके अलावा सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल हो गया आपका, या फिर आपका मोरल सुएशन हो गया, ठीक है। तो ये जो मेजर्स आते हैं आपके वो किस में आते हैं आपके, वो आते हैं आपके क्वालिटेटिव के अंदर में। अब हम कैसे इसका सोल्यूशन दे सकते हैं, देखिए सर बेसिकली हमको करना क्या है, यहाँ पर एडी यानी कि डेफिसिट डिमांड, डिमांड आपकी कम है, एग्रीगेट डिमांड आपकी कम है, तो हमको कुछ ऐसा करना है कि हमारी ये जो डिमांड है ना वो क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, डिमांड आपकी इंक्रीज हो जाए। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, तो इसके लिए सर हम कुछ ऐसा करें जिससे लोगों के पास जो है वो पैसा ज़्यादा जाए, यानी कि हमको मनी की सप्लाई, सप्लाई क्या करनी पड़ेगी, मनी की सप्लाई हमको इंक्रीज करनी है, supply of money should be increase, इसको इंक्रीज करना चाहिए। तो क्या करेगी सरकार, आरबीआई क्या करेगी सर, बैंक रेट को, बैंक रेट को क्या कर देगी, कम कर देगी। बैंक रेट को हम कम कर सकते हैं, बैंक रेट को कम कर देंगे। जब बैंक रेट को हम कम कर देंगे तो कॉमर्शियल बैंक्स जो है ना वो क्या कर जाएँगे, उनको लो रेट पे क्या मिलेगा, लो रेट पे क्रेडिट उनको मिल जाएगा। जब उनको लो रेट पे क्रेडिट मिलेगा तो आगे जो है ये अभी क्या करेगी, जनरल पब्लिक को भी लो रेट पे पैसे उधार देगी। तो इससे क्या हो जाएगा, आपका एग्रीगेट डिमांड जो है वो बढ़ जाएगी। ये वाला और क्या कर सकती हैं सर, ये तो बैंक रेट में हो जाएगा, बाकी सभी में C R R S L R सबको रिड्यूस कर दे तो भी। एंड ओपन मार्केट ऑपरेशन की बात करें अगर, तो इसमें क्या करेगी bank sir, purchase of, purchase of securities, RBI क्या करेगी, सिक्योरिटीज, आरबीआई क्या करेगी सर, परचेज करेगी सिक्योरिटी। लेट सपोज करो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, यहाँ पर आरबीआई है, आरबीआई है, ओके, और यहाँ पर आपका मार्केट है, ओपन मार्केट, मार्केट है यहाँ पर। मार्केट में क्या हो जाएगा, ओके मार्केट की बात हो रही है तो ये मार्केट हो गया आपका। अब यहाँ पर सभी प्लेयर जितने भी कॉमर्शियल बैंक्स होती हैं, ब्लू चिप कंपनीज हो, हो सकती है, आपकी प्राइमरी लेंडर्स हो सकते हैं, आपके डीलर्स हो सकते हैं, तो कुछ भी। तो आरबीआई क्या करेगी सर, आरबीआई इनसे अपनी सिक्योरिटी को इनकी सिक्योरिटी परचेज करेगी, इनकी सिक्योरिटी परचेज कर ली। ओके, जब इनकी सिक्योरिटी परचेज करेगी तो आरबीआई उसके बदले में क्या करेगी, यहाँ पर पेमेंट करेगी। तो पेमेंट करेगी तो होगा क्या सर, यहाँ पर मार्केट में मनी का फ्लो क्या हो जाएगा, मनी फ्लो, मनी फ्लो आपका इंक्रीज हो जाएगा, मनी फ्लो इंक्रीज हो जाएगा। जब यहाँ पर मनी का फ्लो इंक्रीज हो जाएगा तो आपकी एडी क्या हो जाएगी, वो भी बढ़ जाएगी, क्योंकि ऑब्वियसली मार्केट में आपका पैसे की सप्लाई बढ़ चुकी है। तो ये पूरा कंसेप्ट होता है। अब ऐसा करने के बाद जो है हमारी एडी जो है वो इंक्रीज होगी और अपनी जो सेम पोजीशन है उसके ऊपर वो पहुँच जाएगी। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन हमारा हो गया। ओके, हमने 10 क्वेश्चन कर लिए हैं आपका, ठीक है, ये पाँच पाँच का क्वेश्चन आया था। ओके, तो ये भी हमने क्वेश्चन कर लिया। अभी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उस वीडियो में क्या करेंगे, बाकी के जो क्वेश्चन है आपके इनके जो है वो कंप्लीट सॉल्यूशन हम डाल देंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही करते हैं, धन्यवाद।